हिमाचल की बात करते हैं, बरसात बाढ़ से सबसे ज्यादा तबाही का मंजर यहीं पर है।
हालांकि कल बारिश ज्यादा यहां पर नहीं हुई है, लेकिन 17 जुलाई तक बारिश का yellow alert जारी कर दिया गया है। पहाड़ों पर landslide भी हो रही है
और इसकी वजह से ही जो चंडीगढ़ मनाली हाईवे है वो बंद है, चूंकि landslide हो रही है और जो पंडोह डैम है उससे पानी छोड़ा जा रहा और इसी वजह से निचले इलाकों में पानी बढ़ने की आशंका बार बार जताई जा रही। बाढ़ बरसात की वजह से तबाही का मंजर हिमाचल में सर्वाधिक देखा जा रहा और कई सालों का रिकॉर्ड टूटा है और अब तक जो डेथ टोल है वो 76 तक जा पहुंचा है यहां पर।
वहीं 1000 करोड़ से ज्यादा की संपत्ति का नुकसान हुआ है। himachal pradesh में इस समय 1239 सड़कें बंद हैं, 3 नेशनल हाईवे बंद कर दिए गए हैं क्योंकि लगातार भूस्खलन का जो खतरा है वो बढ़ता जा रहा है। कई जगह landslide हुई है, मलबा सड़कों पर गिरा हुआ है। इसी वजह से कई ऐसी सड़कें हैं, 1200 से ज्यादा सड़कें हैं जिन्हें बंद कर दिया गया है। 3 नेशनल हाईवेज हैं जिन्हें बंद कर दिया गया है। नदियां उफान पर इस वक्त himachal pradesh में नजर आ रही है।
तो रौद्र रूप नदियों ने ले रखा है और जिस तरीके से बरसात भी सितंबर पा रही है, लिहाजा चाहे लैंडस्लाइड्स की बात हो और जिस तरीके के वहां पर हालात बने हुए हैं उसके मद्देनजर अलर्ट लगातार है। Flash floods का भी खतरा लगातार हिमाचल में मंडरा रहा है, उसका 24 घंटे का अलर्ट भी जारी किया गया था। सभी एहतियाती कदम उठाए जा रहे हैं।
हिमाचल में कुदरत का कहर बरप रहा है। मैं आपको बता दूं कि हम इस समय Mandi में हैं और आपको अब के हालात बता देते हैं कि हिमाचल में 27 के करीब लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। 1300 के करीब जो है रास्ते बंद हो चुके हैं, 1800 के करीब बसों के रूट जो हैं वो बंद हैं। हालांकि प्रशासन, सरकार लगातार लगी है कि सब चीज़ें जो हैं वो ठीक ठाक जो है वो हो पाएँ, उसको ठीक ठाक कर पाएँ। हम इस समय ब्यास नदी के पास हैं और सबसे ज़्यादा जो तस्वीर पूरे देश और दुनिया में वायरल हुई वो पंचवक्ता जो भगवान शिव के पंचमुखी मूर्ति का जो मंदिर है वो 300 साल पुराना मंदिर है। हमारे साथ कुछ विटनेस भी हैं, उनसे भी बात कराएंगे, लेकिन पहले अब आपको पूरा इलाका दिखा देते हैं। ये सबसे ज़्यादा तस्वीर वायरल हुई थी। अभी भी पानी का बहाव आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा तेज़ है, लेकिन इससे भी ऊपर करीब 23 फुट के करीब जहाँ जो पानी चला गया था, ये पूरा मंदिर जो है वो डूब गया था। मैं आपको दिखा दूं, 300 साल पुराना मंदिर है। लोगों से बात करेंगे जो विटनेस हमारे साथ हैं, जो यहाँ मौजूद थे, क्या हाल था उस दिन। उससे पहले मैं आपको एक तस्वीर दिखा देता हूँ। ये तस्वीर है उस टूटे हुए ब्रिज की। ये ब्रिज टूटता हुआ दिखाई दे रहा था, इसको हालांकि बंद कर दिया गया था जब पानी का बहाव बहुत ज़्यादा हो गया। आपको दिखा देते हैं, ये पूरा मंदिर डूब गया था, लेकिन कहते हैं ना कि कुदरत और भगवान का करिश्मा जो है वो उसके आगे ऊपर कुछ नहीं है। तो मंदिर के अंदर यहाँ पूजा होती है, ये बच गया। जिस तरह से था लोगों को उम्मीद नहीं थी और बहुत पुराना ASI के जो है वो अंडर आता है ये मंदिर। अब ये देखिए ब्रिज का हाल दिखा देते हैं आपको। ये ब्रिज है, जो टूटा था, जिसकी तस्वीरें आई थी और बहुत सारे लोग आसपास थे। हालांकि प्रशासन ने थोड़ा सा जो है उसको चीज़ों को ढंग से लिया और इसको पहले ही बंद करा दिया था। यहीं से आते हैं यहाँ पर दर्शन करने के लिए, यही रास्ता है। अगर उस तरफ से आना है तो वो ब्रिज से होते हुए यहाँ आते हैं और यहाँ से उधर जाना है तो ये ब्रिज, अब देखिए ब्रिज पूरी तरह से टूट कर डूबा हुआ है और पानी का जो बहाव था उसमें ये सबसे ज़्यादा तस्वीर जो है वो वायरल हो रही थी।
तस्वीरें आप देख रहे थे, आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं himachal pradesh में ब्यास नदी में पानी बढ़ने की वजह से Mandi में स्थित पंचवक्त्र मंदिर कैसे डूब गया है उसकी तस्वीरें और पहले की तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि नदियों का जलस्तर इस वक्त कितना ज्यादा बढ़ा हुआ है कि पूरा का पूरा पंचवक्त्र मंदिर डूब गया है।
और zee news की एक बड़ी टीम लगातार ग्राउंड से एक्सक्लूसिवली रिपोर्ट कर रही है। बलराम पांडे हमारे साथ लगातार यमुना खादर से एक्सक्लूसिव रिपोर्ट कर रहे हैं। मैं देख पा रही हूँ समीक्षा राणा हमारे साथ है जो कि शिमला से रिपोर्ट कर रहे हैं। अमित भारद्वाज हमारे साथ Mandi से रिपोर्ट कर रहे हैं। अमित, अभी आपकी रिपोर्ट हमने देखी, आप ब्यास नदी के पास से रिपोर्ट कर रहे थे। अपना भी आप सभी रिपोर्टर से गुजारिश है, ख्याल रखिए। आज का मौसम विभाग का अमित भारद्वाज himachal pradesh के मद्देनजर क्या प्रेडिक्शन है? आज तस्वीर कैसी रह सकती है? तबाही के निशान बहुत देखे हिमाचल ने बाढ़ बरसात से।
देखिए बिल्कुल, देखिए कुदरत तो अपना कहर बरपा रही है। आपको दिखा दूं तस्वीरें, अभी जब हम यहाँ पहुंचे थे तो पानी का लेवल कम था, अभी पंडोह से और पानी कह रहे हैं कि छोड़ा गया है और आप देखिए कि पानी कितनी तेज़ बहाव है। और ये यहाँ से आप लगा लीजिए, जहाँ मैं इस समय मौजूद हूँ, यहाँ से 20 से 25 फुट ऊपर पानी था। ये पूरा जो टेम्पल है 300 साल पुराना मंदिर, आपको बता दें पंचवक्त मंदिर है और ये पूरा डूब चुका था। और इसके साथ ही हम आपको वो भी तस्वीर दिखाएंगे जो ब्रिज टूटा हुआ है। हमारे साथ कुछ विटनेस भी हैं यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम शरद मल्होत्रा है जी।
शरद, उस दिन आप यहाँ पर मौजूद थे, आप साथ ही रहते हैं, तो क्या उस समय काफी भयावह तस्वीर थी?
हाँ जी, हमारा घर पास में ही है। उस वक्त तो बहुत रौद्र रूप था, पूरा ब्यास रौद्र रूप पे थी। पूरा पंचवक्त्र महादेव का मंदिर नहीं होता तो सामने वाले सारे घर चले जाते। पंचवक्त्र महादेव के मंदिर ने सब सारे घर बचाए और नगर निगम ने बहुत अच्छा कार्य किया है। हमारे माँ कम से कम 20-25 फुट ऊपर पानी होता सर।
कितने फुट पानी ऊपर था? 20-25 फुट पानी ऊपर था।
हाँ जी, बहुत पानी था।
और ये पूरा आपको दिखा देते हैं, आइए हमारे साथ सिद्धार्थ, चलिए आप शरद हमारे साथ है। मैं आपको तस्वीरों में एक बार दिखा देता हूँ। ये देखिए पूरी आप रेत देखेंगे यहाँ पर, पूरी ये गाद जो है यहाँ पर आ गई है। और मंदिर की तस्वीर मैं आपको दिखा देता हूँ आपके माध्यम से, जो है वो तस्वीरें जो है हम दिखाएंगे मंदिर के अंदर की, दर्शक भी देखेंगे क्योंकि महादेव के जो पुजारी जो है वो यहाँ पर थे, वो उन्होंने भी हमें बताया था। और यहाँ पर जितने भी भक्त हैं महादेव के जो यहाँ पर आते हैं, आप देखिए ये आप नंदी की जो ये प्रतिमा है यहाँ पर अभी इसको साफ किया है। यहाँ पर आप देखेंगे फावड़े और कस्सियाँ वगैरह यहाँ पर पड़ी हुई हैं, इनसे जो है वो रेत निकाली गई। शरद, कितना समय लगा जब आप पानी उतरा?
सर 2 दिन के बाद पानी उतरा है सर।
2 दिन यहाँ पानी चढ़ा रहा।
हाँ, 2 दिन पानी चढ़े सर।
इससे पहले कभी देखी है तस्वीर ऐसी?
95 में आया था, लेकिन पहले पानी आता था, सुबह आता था, शाम तक उतर जाता था, लेकिन इस बार तो इसने सारी लिमिट्स तोड़ दी हैं सर।
जी अमित,
तो ये तस्वीर हम पूरे दर्शकों को दुनिया में दिखा देते हैं।
ठीक, चलिए, राहत की ये बात है कि अब पानी उतर चुका है।
ये देखिए, मैं आपको यहाँ ये
तब की तस्वीरें भी दर्शकों तक हम पहुंचा रहे हैं जब पूरा मंदिर पानी में डूबा हुआ था और अब पानी उतर गया है। अमित, आप बने रहिएगा हमारे साथ। समीक्षा हमारे साथ जुड़ी हुई है शिमला से। समीक्षा, शिमला के क्या हाल है, अलर्ट किस प्रकार से यहाँ पर जारी किया गया है, पर्यटकों की भी मौजूदगी यहाँ पर रहती है, क्या काम किया जा रहा है प्रशासन की तरफ से?
देखिए, himachal pradesh में 3 से 4 दिन के बाद लोगों ने राहत भरी सांस ली है, क्योंकि 3 से 4 दिन तक जो himachal pradesh में एक डरावना मंजर देखा है उससे कहीं ना कहीं अब राहत मिलती हुई नजर आ रही है। मौसम विभाग की ओर से 3 से 4 दिन तक मौसम सामान्य रहने का अनुमान जताया है। तस्वीरें फिलहाल आपको दिखा देते हैं, शिमला के रिज मैदान की तस्वीरें। हालांकि हल्की धुंध जरूर छाई हुई है और हल्की बूंदाबांदी जरूर यहाँ पर हो रही है, लेकिन मौसम विभाग की ओर से ये कहा गया है कि जो 3 से 4 दिन तक मौसम himachal pradesh में सामान्य रहेगा। सामान्य रूप से जो मानसून की बारिश है, बारिश बरसाते हैं वो जरूर होंगी, लेकिन उसके बाद himachal pradesh में मौसम फिर से।
बिल्कुल समीक्षा, हम लौटेंगे आपके पास। बलराम पांडे दिल्ली से रिपोर्ट कर रहे थे और mandi से रिपोर्ट कर रहे थे अमित भारद्वाज। आसमानी आफत पर zee news की जो बड़ी कवरेज है, ग्राउंड कवरेज जारी है लगातार।
Zee News.